अब हम स्टार्ट करेंगे अपने एम्प्लॉयज़ ऐड करना अपने Peachtree software में। लास्ट वीडियो में हमने एम्प्लॉय की डिफ़ॉल्ट सेट की थी। अब हम देखेंगे हम अपने एम्प्लॉयज़ का रिकॉर्ड कैसे ऐड करेंगे। मैं हूं अपने एम्प्लॉयज़ एंड पेरोल सेंटर पे और इस बार मैं जाऊंगा यहाँ शॉर्टकट से एम्प्लॉयज़ और न्यू एम्प्लॉय, और जस्ट टू शो you कि मेन्यू बार से हम कहाँ से ऐड करेंगे, वो है मेंटेन और एम्प्लॉयज़ स्लैश सेल रेप्स। यहाँ से मैं इसको क्लिक करता हूँ और यहाँ से वो विंडो खुल गई है और यही विंडो मैं एम्प्लॉय के शॉर्टकट से और न्यू एम्प्लॉय पे जाके भी खोल सकता हूँ। अब देखें यहाँ पर जो एक चीज़ मेंशन है, maintain employees and sale reps. अब सेल रेप और एम्प्लॉय में मैं आपको डिफरेंस बताता हूँ। एम्प्लॉय आपका वो होता है जो कि मंथली या बाई वीकली या वीकली सैलरी पे होता है, फिक्स सैलरी। सेल रेप होता है जो कि कमीशन बेस्ड अर्निंग भी करता है, इसको आप आवरली भी पे कर सकते हैं और ऑन कमीशन भी। अब एक सेल रेप आपका एम्प्लॉय भी हो सकता है और एक कॉन्ट्रैक्टर जो कि आउटसाइड ऑफ your company है वो आपका सेल रेप भी हो सकता है जिसको आप कमीशन पे करेंगे। और एक एम्प्लॉय आपका चूँकि सेल रेप भी हो सकता है तो हम इसको बोथ भी कर सकते हैं, यानी कि वो एक फ़िक्स सैलरी पे हो प्लस वो कमीशन बेस्ड अर्निंग पे भी हो। तो हम ये दोनों केसेस देख लेंगे। मैं ऐसा करता हूँ, यहाँ से पहली एग्जांपल लेता हूँ एज आ एम्प्लॉय की और यहाँ से एम्प्लॉय आईडी। अब एम्प्लॉय आईडी का कोई क्राइटेरिया नहीं है, इसको आप कुछ भी एंटर कर सकते हैं जो कि मीनिंगफुल भी हो और साथ यूनिकली आइडेंटिफाई भी करे आपके एम्प्लॉय को। तो मैं ऐसा करता हूँ कि पहला एम्प्लॉय मैं लेता हूँ लाइक मोहम्मद अली। तो मैं क्या करूँगा, उसका फर्स्ट नेम का फर्स्ट इनिशियल और लास्ट नेम का फर्स्ट इनिशियल और उसको साथ together with date of birth मैं यहाँ पर एंटर करता हूँ। तो मोहम्मद अली, मोहम्मद का एम, अली का ए और साथ डेट ऑफ बर्थ मैं एक डमी डेट ऑफ बर्थ बनाता हूँ लाइक 05 फरवरी 1980। यहाँ से मैं करता हूँ ओके और मैंने अपने एम्प्लॉय की आईडी क्रिएट कर दी। फर्स्ट नेम डालता हूँ मैं इसका मोहम्मद, मिडिल इनिशियल कुछ नहीं है, लास्ट नेम डालता हूँ अली और कोई सफिक्स नहीं। अब यहाँ से मैं सेलेक्ट किया एम्प्लॉय और नीचे आता हूँ सबसे पहले जनरल टैब पे, तो ये मेरे एम्प्लॉय की जनरल इन्फॉर्मेशन, उसका एड्रेस, उसकी सिटीज़, स्टेट, जिप, उसकी कंट्री, उसका टेलीफोन और फिर उसका ईमेल। आगे सोशल सिक्योरिटी नंबर जो कि लाइक नेशनल टैक्स नंबर होगा या टैक्स नंबर या यूके में NI number, whatever applicable. फिर है टाइप, आपको फुल टाइम एम्प्लॉय है, पार्ट टाइम एम्प्लॉय है, आवरली एम्प्लॉय है, थिंग्स लाइक that. फिर है आगे हायर्ड कि कौन सी डेट को हायर किया है। ऑल्दो कि ये सब फील्ड्स रिक्वायर्ड नहीं है, मैंडेटरी नहीं है, बट स्टिल इनकी कहाँ कहाँ ज़रूरत पड़ सकती है। लाइक जब आप आएंगे हायर्ड में तो आपको ये पता लग सकेगा कि इस एम्प्लॉय ने कब आपकी कंपनी से स्टार्ट किया, तो फिर बेस्ड ऑन that आप उसकी सीनियरिटी लेवल को मेंटेन कर सकेंगे। फिर लास्ट रेस कि आप कब लास्ट टाइम इसकी सैलरी को रेस किया था, ताकि सपोज़ कि अगर आपकी कंपनी का रूल है आप एनुअल बेसिस पे सैलरी इंक्रीज़ करते हैं तो आपको पता हो कि लास्ट टाइम रेस कब हुआ था, अब एक साल हो चुका है तो अब इसको नेक्स्ट रेस कब मिलेगा। फिर टर्मिनेटेड, इन केस अगर आपने अपना एम्प्लॉय टर्मिनेट कर दिया तो उसकी डेट, फिर आगे बर्थ डेट है, जस्ट इन केस अगर आपकी कंपनी का HR rule है कि बर्थडे पे अपने एम्प्लॉयज़ को एक कार्ड भेजना या व्हाटएवर। फिर है जेंडर। अब जेंडर अगेन रिक्वायर्ड नहीं है, बट इसकी ज़रूरत क्यों पड़ेगी, क्योंकि काफ़ी नाम ऐसे होते हैं जो कि इक्वली बोथ जेंडर पे एप्लीकेबल होते हैं। तो ये ना हो कि आप उसको, आपके एम्प्लॉय फीमेल हो आप उसको मेल समझ लें या मेल हो उसे फीमेल समझ लें, तो यहाँ पर ये मेंशन करना बेटर होगा। फिर है रीहायर्ड, इन केस अगर आपने अपने एम्प्लॉय को टर्मिनेट किया है और फिर दोबारा से हायर किया है तो इसकी रीहायरिंग डेट यहाँ लिखेंगे ताकि आपको ये पता लग सके कि ऑल टुगेदर उस एम्प्लॉय ने आपकी कंपनी के लिए कितना अरसा काम किया है। Next is customizable field. ये मैंने आपको दिखाए थे जब हम एम्प्लॉय डिफ़ॉल्ट को सेट कर रहे थे। अगर मैंने वहाँ पर कुछ कस्टमाइजेबल फील्ड सेट किए होते तो यहाँ पर मेंशन होते हैं, लाइक पहला फील्ड मैंने जैसे एग्जांपल लिया था नंबर ऑफ चिल्ड्रन, दूसरा फील्ड लिया था प्रीवियस एम्प्लॉयर, या कुछ भी हो सकता है। अगर मैंने वहाँ मेंशन किए होते तो यहाँ पर ये एक्टिवेटेड होते। नेक्स्ट आते हैं पे इन्फो पे। अब यहाँ पर आप पे मेथड मेंशन करेंगे। यूजुअली एम्प्लॉयज़ को हम सैलरी देते हैं। अब ये डिपेंड करता है वीकली दें, बाय मंथली दें या मंथली दें। तो यहाँ से मैं, चूँकि मेरा एम्प्लॉय है मोहम्मद अली, यहाँ से मैं कह दूँगा कि मैं इसको सैलरी देता हूँ। अब देखें यहाँ पर उसने पे फ्रीक्वेंसी बता दी है कि क्या आप देते हैं, वीकली देते हैं, बाई वीकली। कुछ कंट्रीज़ में वीकली पे भी मिलती है और मंथली और सेमी मंथली। यहाँ से मैं कहता हूँ कि मैं इसको मंथली पे करता हूँ। और यहाँ पर देखें अब मंथली पे सैलरी में एक ही फील्ड अनेबल होता है। अकाउंट नंबर दिया हुआ है 77500 जो कि हमारे चार्ट ऑफ अकाउंट्स में होगा। अब डिपेंडिंग ऑन कि आप कौन से अकाउंट से सैलरी देते हैं वो आप यहाँ मेंशन करेंगे। अब चूँकि मैं डिफ़ॉल्ट ही उठा रहा हूँ, यहाँ से मैं इसको ओवरराइड कर सकता हूँ। यहाँ से मैं इसको अनचेक करूँगा तो यहाँ से आके मैं अपना अकाउंट चेंज कर सकता हूँ, बट मैं इसको डिफ़ॉल्ट ही रहने देता हूँ just for the sake of learning. अब salary pay rate monthly salary में दे रहा हूँ, कुछ कंट्रीज़ में जो सैलरी डिटरमिन होती है वो होती है एनुअल। लाइक यूके में मैं था तो वहाँ पर आपकी सैलरी एनुअल डिटरमिन होती थी। यूएसए में भी मेरे ख्याल में एनुअली डिटरमिन होती है और एशियन कंट्रीज़ में मंथली सैलरी डिटरमिन होती है। तो मैं कहता हूँ कि लाइक मैं ऐसे 20,000 मंथली सैलरी दे रहा हूँ। अब यहाँ आपने यहाँ पर ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि आपने ऊपर पे फ्रीक्वेंसी को क्या चूज़ किया हुआ है, मंथली चूज़ की हुई तो आप यहाँ मंथली सैलरी मेंशन करेंगे। जैसे मैं टैब प्रेस करता हूँ तो देखें इसने यहाँ पर टोटल मंथली सैलरी और टोटल एनुअल सैलरी भी मेंशन कर दी है। अब सपोज़ कि मैंने यहाँ पर वीकली चूज़ किया हुआ है और यहाँ पर मैं मंथली सैलरी मैं मेंशन करता हूँ तो देखें उसने एनुअल सैलरी को इंक्रीज़ करके कहाँ पहुँचा दिया। तो इसलिए ये आपने चीज़ ध्यान में रखनी है। Next thing, eligible for health insurance depending on कि आपका फुल टाइम एम्प्लॉय है या पार्ट टाइम है या ऑन कॉन्ट्रैक्ट है, what ever. तो यहाँ से आप इसको चेक कर सकते हैं। फिर W-2 ये टैक्स फॉर्म होता है, अमेरिकन टैक्स लाइबिलिटी, तो ये आप यहाँ पर क्लिक करेंगे कि अगर आप उसको ये फॉर्म जैसे हमने देखा था ई फाइलिंग, तो अगर आपने वो ऑप्शन चूज़ किया था तो आप इसको इसका W-2 form electronically send कर देंगे। नेक्स्ट चीज़ देखते हैं विद होल्डिंग इन्फो। अब अगेन यहाँ पर भी मैं चीज़ें एज अ डिफ़ॉल्ट ही रहने दी हैं क्योंकि ना ही मैं टैक्स कंसल्टेंट हूँ और ना ही मैं अकाउंटेंट। तो जब आप अपनी कंपनी खोलें और फिर जब चीज़ें सेट करें अपने अकाउंटेंट के साथ बैठ के या अपने टैक्स कंसल्टेंट के साथ बैठ के, तो वहाँ आप चीज़ें सेट करेंगे कि कौन कौन से टैक्सेस आप चार्ज करें, like federal tax, state tax, local tax और बाकी टैक्सेस वगैरह, बाकी डिडक्शन जितनी होती हैं, तो ये सब आप जाके यहाँ पर उनको सेट करेंगे। फिर नीचे है कि अगर एम्प्लॉय का रिटायरमेंट प्लान है या और कोई अदर प्लान्स। आता हूँ मैं नेक्स्ट वेकेशन या सिक टाइम पे। तो यहाँ पर देखें जब हम पेरोल सेटअप विजिट चलाए थे तो वहाँ पर था मेंशन हुआ हुआ कि आप इंडिविजुअली हर एम्प्लॉय का वेकेशन सेटिंग उसके रिकॉर्ड में जाके चेंज कर सकते हैं। ऑल्दो कि हर एम्प्लॉय को एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू मिलेगी जो कि हमने वहाँ सेट की थी, बट इन सर्टन केसेस आपको हो सकता है किसी एक एम्प्लॉय का चेंज करना हो तो मैं वो यहाँ चेंज कर सकता हूँ। सपोज़ जैसे मैं अपने एम्प्लॉयज़ को 3 वीक की एनुअल पेड वेकेशन देता हूँ, यहाँ क्या कि मैं चाहूँ तो मैं कहूँ कि मोहम्मद अली को मैं 80 आवर्स की दूंगा और फिर आगे इसको एज ए बिगनिंग में कर दूँ आवर्स एलोकेट या फिर एक्यूड, और फिर आगे सिक टाइम सेटिंग जो कि हमने नहीं चूज़ की थी, अगेन यहाँ पर भी वो मुझे ऑप्शन दे रहा है कि आप अपनी पेरोल सेटिंग में जाएँ और जाके सिक टाइम सेटिंग को भी इनेबल कर सकते हैं। फिर है एम्प्लॉय फील्ड्स जो कि हमने पेरोल सेटिंग में भी देखे थे, federal income, social security, Medicare, ये सारे टैक्सेस बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ सेट हुए हैं और प्लस कौन से अकाउंट से डिडक्शन वगैरह हो रही हैं। और ये देखें यहाँ पर आके मैंने एनुअल बोनस जो ऐड किया था वो भी यहाँ मेंशन हो रहा है 5,000 और साथ कौन से अकाउंट से वो निकल रहा है। यहाँ चाहूँ तो मैं यहाँ आके इसको ओवरराइड कर सकता हूँ, यहाँ से अनचेक किया और यहाँ से आके मैं चाहूँ तो वही दोबारा फील्ड्स जो कि मैं वहाँ अवेलेबल थी कि अगर ये कैलकुलेटेड है नहीं या फिक्स है, कौन सा फार्मूला एप्लीकेबल है, ये चीज़ें कर सकता हूँ। और इस तरह कंपनी के कुछ फील्ड्स हैं, और इन चीज़ों को भी मैं डिफ़ॉल्ट ही रहने दूँगा, ये चीज़ें हम सारी देख चुके हैं एम्प्लॉय डिफ़ॉल्ट्स में। यहाँ से मैं करता हूँ सेव। अब सेव करूँगा तो देखें यहाँ पर हमारे पास कुछ फील्ड्स हैं ऊपर जो कि इनेबल हो जाएंगे। सेव किया और देखें यहाँ पर आप कुछ फील्ड लिस्ट में मेरे साथ तमाम एम्प्लॉयज़ की लिस्ट दिखाएगा जो कि मेरी कंपनी में है। न्यू, नया एम्प्लॉय खोलेगा, क्लोज, इस विंडो क्लोज कर देगा। सेव एंड न्यू, ये मैं आपको जब हम चार्ट ऑफ अकाउंट्स खोल रहे थे तभी मेंशन किया था कि अगर आपने एक और एम्प्लॉय ऐड करना हो तो मैं इसी एम्प्लॉय पे सेव एंड न्यू करूँगा तो उस एम्प्लॉय का रिकॉर्ड सेव कर देगा और साथ दोबारा से यही विंडो खोल देगा विद ब्लैंक फील्ड्स ताकि मैं नया एम्प्लॉय ऐड कर सकूँ। डिलीट, अगर मैं चाहूँ तो इस एम्प्लॉय को डिलीट कर सकता हूँ। चेंज आईडी, ये क्या चीज़ है, क्लिक किया, देखें इस एम्प्लॉयर को मैंने एक आईडी दी थी based on first character of first name and last name और साथ की डेट ऑफ बर्थ। सपोज़ कि मेरी कंपनी का कुछ क्राइटेरिया चेंज हो जाता है या मैं किसी कंपनी से मर्ज करता हूँ, उनका कुछ और था, तो मैं यहाँ से आके इनको न्यू एम्प्लॉय आईडीज़ मैं दे सकता हूँ। कैंसिल करता हूँ। फिर इवेंट, इवेंट क्या है कि सपोज़ इस एम्प्लॉय की कुछ मीटिंग्स हैं या फिर कुछ ट्रेनिंग्स इवेंट्स आने हैं तो यहाँ से मैं मेंशन कर सकता हूँ। मैं आऊँगा इवेंट पे और यहाँ से आके देखें यहाँ पर event tab, call from, call to, meeting, letter from, letter to, comment, या अगर उस एम्प्लॉय ने आपको कोई लेटर लिखा हो तो आप रिकॉर्ड में रखेंगे कि इस डेट को इसने ये लेटर लिखा था, उसके आगे नोट्स लिखेंगे कि इस लेटर में क्या था, या अगर आपने एम्प्लॉय को कोई लेटर लिखा हो। हम यहाँ एग्जांपल लेते हैं अदर में, यहाँ पर लिखता हूँ training, attend training on sales. Date मेरे पास दिखा है यहाँ पर 1 जुलाई। मैं करता हूँ कि ये मेरी Training आनी है से 15 जुलाई को। ऐसे मैं डिस्प्ले इन एक्शन आइटम्स कि मुझे 15 जुलाई से एटलीस्ट 3 दिन पहले ये नोटिफाई कर दे कि इस एम्प्लॉय की मेरी Training आनी है। ऐसे में मैं कर दूँगा सेव। अब इस एम्प्लॉय के रिकॉर्ड में एक इवेंट है, ऐसे क्लोज़ करता हूँ। लॉग वो सारे इवेंट्स दिखाएगा जो इस एम्प्लॉयज़ के हों। खोलूँगा तो देखें हमने अभी एक इवेंट यहाँ एंटर किया था, वो मुझे दिखा रहा है। मैं चाहूँ तो यहाँ से आके इस इवेंट को डिलीट भी कर सकता हूँ और इवेंट पे आऊँ, यहाँ से आके ये इवेंट उसने मुझे खोल दिया, डिलीट किया, do you want to delete this event, yes, close किया, यहाँ से ये गायब हो चुका है। ऐसे मैं क्लोज़ करता हूँ। फिर लेटर्स, ऐसे मैं क्लिक करता हूँ तो ये मुझे दिखाएगा कि वो सारे लेटर्स वगैरह जो कि मैं एम्प्लॉय को भेजूँगा। लाइक मैं इसको क्लिक किया तो राइट लेटर्स वर्ड में, या इसको मैं चाहूँ तो ईमेल कर दूँ, यानी एम्प्लॉय welcome letter. तो आपके कुछ टेम्पलेट्स हो सकते हैं लेटर्स के, लाइक टर्मिनेशन लेटर या बर्थडे लेटर या कुछ ईद का लेटर आपके पास टेम्पलेट बनाओ तो आप अपने एम्प्लॉयज़ को इस तरह यहाँ से भेज सकते हैं। फिर रिपोर्ट्स को हम बाद में जाके भी देखेंगे थॉरली कि रिपोर्ट्स क्या हैं। तो यहाँ से मैं चाहूँ तो अपनी ऐसी विंडोज़ क्लोज़ कर दूँ, इसको मैं क्लोज़ करता हूँ।
और दोबारा से हम ये खोलेंगे। अब देखें यहाँ पर मेरे पास एम्प्लॉयज़ में रिकॉर्ड नहीं आया। ऐसे मैं रिफ़्रेश करता हूँ और हमारा ये एम्प्लॉय रिकॉर्ड यहाँ पर मेंशन हो गया है। Employee ID, last name, first name, telephone और उसका पे मेथड चूँकि वह सैलरी भी था। अब मैं एक और एम्प्लॉय ऐड करता हूँ, एम्प्लॉयज़ न्यू एम्प्लॉय, और इस बार मैं इसको ऑन सेल रैप करूँगा या बोथ। तो यहाँ पर हम एक और डमी एम्प्लॉय ले लेते हैं लाइक जॉन डगलस। तो JD उसका फर्स्ट इनिशियल्स, और मैं कहता हूँ ये है 15/08/1981 इसकी डेट ऑफ बर्थ। ऐसे करता हूँ ओके, और फर्स्ट नेम एंटर करता हूँ जॉन डगलस। यहाँ से मैं कहता हूँ कि ये मेरा एम्प्लॉय भी है और सेल रैप भी है, बोथ सेलेक्ट किया। और ये बाकी इन्फॉर्मेशन इसको मैं स्किप करता हूँ हर चीज़ को, और आता हूँ मेन चीज़ पे जो आपको दिखानी है। अब चूँकि ये मेरा बोथ है, सेल रैप भी है, तो मैं इसको सपोज़ करता हूँ इसको मैं आवरली पे कर रहा हूँ। यहाँ से आऊँगा, अब देखें आवर्स पर पे पीरियड, ऊपर मेंशन हुआ है पे फ्रीक्वेंसी कि वीकली मैं इसको पे करता हूँ, तो एक वीक में 40 आवर्स ये काम करता है। तो यहाँ से मैं मेंशन करता हूँ कि इसको मैं सपोज़ our का देता हूँ 1000। अब ओवर टाइम मुझे यहाँ मेंशन करना पड़ेगा। अब ओवर टाइम का यूजुअली फार्मूला ये होता है कि वो टाइम एंड हाफ, यानी कि अगर आपकी 1 रुपया सैलरी है या $1 सैलरी है तो 1.5 will be your over time. तो यहाँ से आके मैं ओवर टाइम मेंशन करता हूँ 1500, जो कि बेस्ड ऑन मेरा बेस रेट है। बाकी चीज़ें same, eligible for health insurance, receive W-2 electronically. अब देखें जो हमारे आवरली पेड एम्प्लॉयज़ होते हैं उनका एनुअल एज सच नहीं आता, क्योंकि उनको बेस्ड ऑन आवर्स पे किया जाता है, तो उनकी एनुअल सैलरी कैलकुलेट नहीं होती। बाकी चीज़ें सिमिलर हैं, विद होल्डिंग इन्फो, उसका सिक टाइम, बाकी उसके employee field similar, annual bonus वगैरह। और ये मैं चाहूँ तो यहाँ से इसको आवरली पेड है तो उसको एनुअल बोनस बेशक ना दूँ, यहाँ से मैं इसको अनचेक कर सकता हूँ या इसको यहाँ से मैं डिलीट कर सकता हूँ, और या फिर इसकी अमाउंट को यहाँ से मैं ख़त्म भी कर सकता हूँ। ऐसे मैं इसको डिफ़ॉल्ट ही रहने देता हूँ because बेशक आवरली पेड है तो इवेंचुअली हमारा एम्प्लॉय, और बाकी चीज़ें अगेन सिमिलर। लास्ट थिंग यहाँ पर देखें इनएक्टिव का बॉक्स जो कि चार्ट ऑफ अकाउंट्स में भी था। आप चाहें अगर आपका एम्प्लॉय एक्टिव नहीं रहा तो यहाँ से आपको चेक कर दें तो ये आपका इनएक्टिव एम्प्लॉय हो जाएगा ट्रीट, और ये फिर आपकी लिस्ट में अगर आप इनएक्टिव एम्प्लॉयज़ या रिकॉर्ड्स नहीं देखना चाहते हैं तो उसमें ये शो अप नहीं होगा। इसको मैं ऐसा कहता हूँ सेव, और क्लोज, और यहाँ से करूँगा रिफ़्रेश, और हमारा दूसरा एम्प्लॉय जो कि आवरली रेट पे है वो भी यहाँ शो अप हो रहा है। तो ये थे हमारे एम्प्लॉयज़ रिकॉर्ड्स को ऐड करना, न्यू एम्प्लॉयज़ को उनको एडिट करना, उनके इवेंट्स लॉग करना और बाकी उनकी जो इन्फॉर्मेशन है, लेटर्स वगैरह, वो सारा मैं आपको शो कर दिया।